सत्रह को बचाने के लिए चुपके से महल में घुस गए, जहां से वो पवित्र हथियार नौ सत्रह को चुराकर भागने लगे, क्योंकि एक बुजुर्ग भविष्यकर्ता ने भविष्यवाणी की थी कि नागवंश के शुभ मुहूर्त में पैदा हुए एक नौजवान जिसके पास मुआई थाई की कला होगी, वो नौ सत्रह की पावर की मदद से एक दिन देहाक्षा को मारकर रामथेप को आजाद कराएगा। और वहाँ के सैनिकों से बचकर भागने के दौरान जनरल पान को एक कपल मिले, जिन्होंने अपने बच्चे की जान बचाने के लिए उसे जनरल पान को देकर उन्हें वहाँ से भागने को कहा और खुद देहाक्षा के सैनिकों को रोकने के दौरान मारे गए। वो छोटा बच्चा कोई और नहीं बल्कि ओट था, यानी कि ओट जनरल पान का अपना बेटा नहीं था, बल्कि वो उन दोनों कपल का बेटा था जो देहाचा के सैनिकों से लड़ते हुए मारे गए। जनरल पान बताता है कि जब वो वहाँ के सैनिकों से बचकर भागते हुए ब्रिज के पास पहुंचे तो वहाँ पर ब्लैक जैगर भी आ गया, जो उससे नाइन सत्रह हासिल करना चाहता था। लेकिन जनरल पान बहुत ही बहादुरी से ब्लैक जैगर से लड़े, लेकिन पुल टूटने की वजह से वो ओट के साथ नीचे नदी में गिर गए और बहते हुए बाजी के पास आ गए। बाजी।